हाय दोस्तों, welcome to my village, welcome to my beautiful garden. Green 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 ever green is my garden. मेरा garden green है, यहाँ पे सब कुछ ग्रीन है।
Hi, this is R S K, welcome to my garden. तो आज मैं आपको लेकर आया हूँ अपने garden में और मैंने यहाँ पे क्या-क्या लगाया मैं आपको सब बताऊँगा। और आप एक बार देख सकते हैं यहाँ पे हरियाली ही हरियाली है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई है जिसके कारण पेड़ों में जान आ चुकी है, तो प्लांट्स काफ़ी अच्छे ग्रो कर रहे हैं। यहाँ पे मैंने हल्दी लगाई है, भिंडी लगाई है, मिर्ची लगाई है और कचालू लगाए हैं। ये चार चीज़ें इसलिए लगाई हैं क्योंकि ये मंकी नहीं खाते, तो इसलिए ये यहीं प-, यहाँ पर सही सलामत रहते हैं। यहाँ पे हल्दी लगाई गई है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हरियाली हरियाली है, हल्दी लगाई गई है, भिंडी लगाई गई है और यहाँ पे हरी मिर्च भी लगाई गई है और यहाँ पे कचालू लगाए गए हैं। ये चार ही चीज़ें इसलिए यहाँ पे मैंने अपने garden में लगाई हैं क्योंकि यही चीज़ें हैं जो मंकी नहीं खाते हैं और ये बच सकती हैं, हमें खाने के लिए मिल सकती हैं। तो अदरवाइज़ मक्की लगानी हो तो वो सब देखिए, वो भी आवाज़ें लगा रहा है क्योंकि इसने मक्की लगाई हुई है, तो सारी मक्कियाँ इसकी मंकियों ने खा ली हैं, तो इसे पूरा दिन यहीं पे रह, रहना पड़ता है और फिर यहीं पे बैठ के यहाँ पे पबजी गेम खेलता है और अपना टाइम पास करता है। तो मैंने अब जो आपका garden दिखाया, तो देखिए अभी हम यहाँ पे कुछ काम करेंगे, तो आप देखेंगे कि हम क्या काम करेंगे यहाँ पे।
ये जो आप देख रहे हैं गोबर के गोटे बना रहा हूँ, इसका बेनिफिट क्या होगा? ये रिसाइकल हो रहा है, एक किस्म के जो गाय का गोबर होता है उसको रिसाइकल करने का तरीका है। विलेज में अक्सर पंजाब में कहीं भी आप विलेज में जिन्होंने गायें रखी होती हैं तो वो ऐसा ही करते हैं, इसके गोटे बनाते हैं। मर्ज़ी होती है गोटे बनाओ, चाहे आग जलाओ, चाहे इसको आ, ऐसे ही रख दो, फिर इसकी खाद बन जाती है जो कि उपजाऊ होती है। आप गमलों में जब फ्लावर लगाते हैं, कोई भी फसल लगाते हैं तो उस पर आप डाल सकते हैं। दुकान से केमिकल या दवाइयाँ लेना ज़रूरी नहीं होता। तो ये जो village life है ये बहुत ही अच्छी लगती है मुझे। और ये मेरा garden है, ब्यूटीफुल garden. यहाँ पे हरियाली हरियाली है क्योंकि अभी तो बरसात का मौसम चल रहा है तो हरियाली हरियाली दिखेगी। तो मैक्सिमम मैं सुबह यहाँ पे आधा घंटा काम करता हूँ। दोस्तों आप भी गार्डनिंग करें, सुबह सुबह गार्डनिंग करें, एक्सरसाइज भी हो जाएगी और आप फिट भी रहेंगे।